हेलो दोस्तों, तो आज हम देखेंगे कि TATA STEEL JET जेट में सिलेबस क्या रहेगा। तो देखिए, अभी तक अनाउंस नहीं किया है टाटा ने, तो अभी 2024 के लिए नहीं किया, लेकिन हम प्रीवियस ईयर से हम जो ये सीखते हैं जो पुराने पेपर से, वो क्या है, वो है हमारे पास 80 क्वेश्चन TECHNICAL के आएंगे और NON TECHNICAL के 20 क्वेश्चंस होंगे। अब ये जो 80 क्वेश्चंस है TECHNICAL के, वो आपके सिलेबस में आने वाले हैं, सिलेबस जो आपने पढ़ा हुआ है, जैसे मैकेनिकल में पढ़ा है तो मैकेनिकल के सारे सिलेबस में से, तो सिविल में है तो सिविल का, इलेक्ट्रिकल में है तो इलेक्ट्रिकल का। अब NON TECHNICAL 20 क्वेश्चन है। अब ये फंडा यहाँ पे आके बस फंसता है कि NON TECHNICAL क्या आएगा। अब जो NON TECHNICAL है उसके अंदर क्वेश्चन कहां से आते हैं, जैसे इंडस्ट्री ओरिएंटेड लर्निंग आप देख रहे हैं यहाँ पर, okay, factory act, safety protocols, industrial management, TPM, TQM, industrial growth, ये सब कुछ इसमें से आ सकता है। अब ये देखिए संभावना चीज की रहती है, हम एक संभावना से चलेंगे क्योंकि टाटा ने अभी तक क्लियर नहीं किया है कि हमारा सिलेबस क्या रहेगा। तो ये प्रीवियस ईयर में हो चुका है, तो हम इसके बारे में ज्यादा चर्चा करेंगे। अब आपने इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड लर्निंग, ये सर ये कहां से आ गया, नई चीज क्या आ गई, आपने सिर्फ यही वर्ड जो है आपने गूगल पे लिखने हैं, आपके सामने बहुत सारे वेबसाइट्स आ जाएंगे जो इसके बारे में बता रही हैं, इसके एमसीक्यूज करवा रही हैं। फैक्ट्री एक्ट के बारे में, खास करके फैक्ट्री एक्ट के बारे में पढ़िए, मेन मेन फैक्ट्री एक्ट्स जो होते हैं उनके बारे में, सेफ्टी प्रोटोकॉल्स का जरूर पढ़िए। और कुछ क्वेश्चन जो होते हैं वो कॉमन सेंस वाले होते हैं। कॉमन सेंस वाले किस तरह से, जैसे कि वुमेन्स जो है वर्किंग आवर क्या होना चाहिए उनका, लाइक हमें नाइट शिफ्ट में हम नहीं भेज सकते वर्किंग वुमेन्स को। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बातें हो सकती है, सोशल मीडिया के बारे में कुछ पूछा जा सकता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बारे में पूछा जा सकता है। तो ये कुछ कॉमन क्वेश्चंस होंगे जो आप अपने कॉमन सेंस से भी आंसर दे सकते हैं। और दूसरी बात, अगर आप 80 क्वेश्चन की प्रिपरेशन है अगर आपकी, ये बहुत मेन है। अब यहां अगर देखें तो 80 क्वेश्चंस आपके TECHNICAL में से आ रहे हैं, ये आपकी ऑलरेडी तैयारी अगर है तो आप इस 20 क्वेश्चंस में अगर 10 क्वेश्चन भी लगा लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। जो कि 10 क्वेश्चन जो है कॉमन सेंस से भी हो सकते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ने से भी हो सकते हैं, लेकिन आप छोड़िए मत, इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड लर्निंग को छोड़िए मत, क्योंकि इससे आपका सिलेबस भी कवर हो रहा है और आपकी कॉमन सेंस भी बढ़ रही है, आपकी नॉलेज भी बढ़ रही है। तो एक ही बात बार बार कहूंगा, TECHNICAL को पढ़िए, TECHNICAL को इस तरह से पढ़िए कि आपकी नॉलेज बढ़े। नॉलेज बढ़ती है, एग्जाम अपने आप क्लियर होता है। आपके कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है तो कुछ भी फायदा नहीं है। फ्लूइड मैकेनिक्स अगर आपके इसके अंदर नहीं चल रही, आपको थर्मोडायनेमिक्स, अगर मैकेनिकल की बात कर रहा हूं, थर्मोडायनेमिक्स ये सब्जेक्ट्स नहीं क्लियर तो आप नहीं एग्जाम क्लियर कर सकते। तो आप अपने एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं तो आप एक ही कहूंगा, अपने टॉपिक्स को क्लियर कीजिए, अपनी नॉलेज को इंप्रूव कीजिए। और कर, करना कहां से है, आपको सामने लिंक मिल जाएगा ऐप का, ऐप जरूर डाउनलोड करने में। इस ऐप के अंदर आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, AE/JE के कोर्सेज मिल जाएंगे, जिससे आप अपने कोचिंग को ले सकते हैं, mechanical, mechanical engineering पूरा आप सीख सकते हैं। ओके, और इसी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए आप मेरा व्हाट्सएप चैनल जरूर ज्वाइन करें। व्हाट्सएप चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पे पूरी इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। Thank you, thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे।